बिधाय केवन पर्देश कॉंग्रिस महासचीफ ठाकूर रामलाल ने बिलासपुर में पत्रकारों से बाचीत करते हुए पर्देश सरकार पर जम कर निजाने सादे वहीं पर उन्होंने कहा कि बरसाद का जो नुक्सान हुआ है कई लोग ऐसे हैं जिने सरकार ने कोई मुआपजा पर दान नहीं किया उन्होंने कहा कि सरकार बड़े बड़े दावे करती है लेकिन सरकार के सवी दावे दिखावा ही नजर आते हैं रतनपूर धार की अर्जुन सिंग का मकान बरसात में गिर गया था जिसने बांसू के उपर अपनी च्छत खड़ी की है उसका बात्रूम भी डह चुका है पसुसाला भी डह गई है लेकिन सरकार की तरफ से उसे कोई मुआपसा नहीं दिया गया रामला थाकूर ने कहा कि बरसात में गाम भाकडा में भी काफी नुकसान हुआ लेकिन परदेश सरकार की द्वारा लोगों को उनके नुकसान का मुआफ़ा नहीं दिया जा रहा है जो भी केंदर सरकार के पास पैसा सब्विक्रित हुआ है पवबविन विभागों के जो पैस पैसा आता है उसी के संदर्व में आया है लेकिन परदेश सरकार उस पैसे को केंदर की ग्रांट बता कर लोग सबाचुनाबों में मात्र फाइदा लेना चाहती है लेकिन ये पैसा ये कोई ग्रांट इनेड नहीं मिली है माचल प्रदेश को ये हमारा जो एन्वल बजट है उसके मताबिक ये पैसा डिपार्मेंट का आता है क्योंकि प्रधान मंतरी ने सब कुछ अपने पास रख लिया हुआ है इसलिए एगरी कर्चर का होटी कर्चर का आई पी एच का बिजली बोर्ड का जहां का भी को पैसा अगर रिलीज होता है जो हमारा राइट है राज्य का जो पैसा मिल रहा है उसको भी मैं कहूंगा ये एक विशेस पैकेज के तौर पे लोगों के दमाग में और लोगों को इसलिए मैं कहूंगा कि चुनाव आ रहे हैं इसका मतलब यह नहीं के तुम हर कुछ करो अभी जो पैसा आया है इस पैसे कह रहे हैं कि नीजी मैं मैं आपको एक उधार नहीं दूंगा मैं रतनपूर की धार में गया था बिल्कुल ओपर यह यह हमारा गाउं है इस गाउं क के एक अरजुन सिंग है सनव शरीफ बंसी राम इसका मकान गिरा हुआ है मकान तो और भी गिर है मैंने भाखडा के बारे में भी कोई सेंटी अठी अठीस लोग हैं जिनका नुक्तान हुआ जिनके मकान गिर गए जिनके बातरूम चले गए जिनकी जमीन चलीगी लेकिन उस लकिन जो च्छत है यह जो वापे चक्के पड़े हुए उसमें स्लेट पड़े हुए हैं वो मोड़ियों को उपर खड़ी कर रखी है कोई अधिकारी वा नहीं गया एक पहस पैसा उनको मिला और उतका बातरूम भी चला गया उसका जो पश्यों का जो गोड है वो भी चला लेकिन एक पैसे की अदाइकी उनको नहीं हुई ऐसे में कहूंगा कि बिलास्पर में बहुत सारे लोग हैं जिनके पश्यों मर के उनको कोई पैसा नहीं मिला जिनके मकान चलेगे उनका पैसा नहीं मिला हाँ एक चीज जरूर है कोई कोई जनमंच चला रखा है जनमंच में एक ऐसी बमारी है जिस बमारी के आगे अगे जो है वो जो भी द्वाई दोग देगे वो द्वाई द्वाई असरी नहीं करती जन्मंच में सारा डिस्टिक अड्मिस्टेशन लगा दिया हुआ है और 15 दिन पहले जो है वो अधिकारी उसमें लगते हैं 15 दिन के बाद हरे अग लोगों को अटेंडनी किया जा रहा है जबकि पेडित अनुश रिंग ने बताया कि बरसात में उसका मकान गिर गया है पशुशाला गिर गयी है लेकिन सरकार की तरफ से उसे कोई मौफ़ा नहीं दिया गया उसने अपना मकान वांसों के उपर खड़ा किया है जो कभी भी गिर सकता है